हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं सबसे आसान ukadiche modak की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब होता है। ये चावल के आटे और नारियल गुड़ की स्टफिंग के साथ पारंपरिक भारतीय मिठाई की रेसिपी है। बप्पा के मनपसंद की ये मिठाई है, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। तो गणेश जी की मैंने बताया कि पसंदीदा मिठाई है, इसलिए इसे गणेश चतुर्दशी पर इसे भोग के रूप में चढ़ाया जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट होती है और सबसे आसान तरीके से ये बनाई जा सकती है। तो बस देर नहीं करते हैं, चलिए बनाते हैं। इसके लिए आपको क्या चाहिए, नारियल। तो ये देखिए फ्रेश नारियल है। इसे आपको क्या करना है कि छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके और इसका छिलका निकाल लेना है। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है। आप चाहें तो इसे ग्रेट कर लें या मिक्सर के जार में चला लें। तो मैं यहाँ पर मिक्सर के जार में चला लूँगी। बस देखिए इसे मैंने मिक्सर के जार में चला लिया है। तो बहुत ही आसानी से ukdiche modak बन जाता है। तो इसके लिए देखिए मैंने गैस ऑन कर लिया है और एकदम लो फ्लेम रखा है। एक चम्मच मैंने घी डाल दिया है और अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। तो ये देखिए ये शुगर फ्री modak है, तो इसमें चीनी भी नहीं पड़ेगी। बहुत ही स्वादिष्ट ये मिठाई बनती है। तो देखिए एक कप मैंने गुड़ डाल दिया है और इसे हम मध्यम आंच यानी कि लो फ्लेम में गुड़ को पिघलाएंगे। तो इस तरह से पिघलाते हुए हम गुड़ को पकाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये गुड़ अच्छे से पिघल गया है। अब ये जो नारियल हम मिक्सर के जार में ये इसको अच्छे से ग्रेट कर लिए थे मिक्सर के जार में डाल के, तो उसे हम डाल देंगे। तो आप चाहें तो मैंने बताया कि ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान तरीका है। तो इस तरह से देखिए बिना झंझट के बहुत जल्दी ही ये गुड़ और नारियल जो है अच्छे से मिल जाता है। आप यहाँ सूखा नारियल भी डाल सकते हैं। तो बस ये रेडी हो चुका है स्टफिंग। इधर देखिए, तो देखिए यहाँ पर दो कप हम चावल का आटा लेंगे। एक बर्तन में हम इस चावल के आटे का डो लगाएंगे। तो ये देखिए, या तो आप दो कटोरी ले लीजिए, दो कप जिस भी चीज़ से नापेंगे। तो इसके पानी का अनुपात सही होना चाहिए। देखिए हाफ टी स्पून मैंने नमक डाल दिया है और एक टीस्पून हम चीनी डालेंगे। इससे modak का स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब ये गुनगुना पानी है, हल्का गुनगुना पानी है, उसे हम डाल के अच्छा सा डो तैयार करेंगे। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि दो कप चावल का आटा है तो पूरा दो कप ये पानी लगेगा। थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे। इस तरह से देखिए पूरा आपको दो कप पूरा पानी डालना है और ये चावल का आटा अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा। ये देखिए पूरा दो कप हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल रहे हैं। पूरा दो कप मैंने पानी डाल दिया है। ये देखिए पानी डाल दिया पूरा दो कप हम। ये देखिए पूरा पानी जो चावल का आटा है सोख लिया है और ये देखिए एकदम इस तरह से परफेक्ट दूध तैयार हो जाएगा। और ये देखिए एकदम अच्छा डो तैयार हो चुका है। अभी आपको गीला लग रहा है लेकिन बाद में सूख जाएगा। तो ये देखिए एकदम डो तैयार हो चुका है। आप इसे दो से तीन मिनट तक, ये देखिए डो एकदम तैयार हो चुका है। अब ये ये आपको देखिए छू के आपको ऐसे लगे
कि ये बहुत गीला है, इससे मोदक कैसे बनेगा, तो रुकिए इसको हम भाप में पकाएंगे। तो बस देखिए इस तरह से हम दबा के और अब हम देखिए गैस की तरफ जाएंगे। ये देखिए मैं इधर भाप में पकाने के लिए एक बर्तन में पानी गरम कर दी हूँ और इसी में ये देखिए इसी में स्टीम करेंगे ये चावल को। या तो आप शुरुआत में क्या करिए कि पानी गरम करके उसमें चावल के आटे को डाल दीजिए और जैसे पूरा दो कटोरी चावल का आटा हो तो दो कटोरी पानी हो, उस तरह से भी भाप में पका सकते हैं और इस तरह से भी पाँच मिनट के लिए आप पका लीजिए। तो ये देखिए ये एकदम अच्छे से पाँच मिनट हो चुका है और ये परफेक्ट जो चावल का जो डो है यानी ukdiche modak का जो डो है परफेक्ट बन चुका है। तो अब इसे हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए इधर ये ठंडा हो रहा है, ये अच्छे से बहुत ही अच्छे से ये पक के रेडी हो चुका है। तो अब हम इसकी मलाई करेंगे, यानी कि अच्छे से हम इसका मसाज करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये चावल का आटा स्टीम हो चुका है। ये हल्का गर्म है तो इसलिए हम इस तरह से मलेंगे। तो ये देखिए मसाज हो चुका है। अब हाथों से हम थोड़ा सा हाथ में घी लगा लेंगे या पानी लगा लीजिए और इसको बहुत ही अच्छे से मलिए। तो ये देखिए इस तरह से हम मोदक का जो आटा है तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम बहुत ही अच्छे से गूँथेंगे। बहुत ही सॉफ्ट जो डो है तैयार हो चुका है और अब हम इसका मोदक बनाएंगे। तो देखिए ये डो है तैयार हो चुका है, इसकी स्टफिंग है और ये घी है। थोड़ा सा हम घी जो है मोल्ड में भी लगा लेंगे, हाथों में लगा लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आप गोल गोल आप इसके पेड़े बना लीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही टेस्टी ये ukdiche modak बनता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरह से देखिए मोदक को हम दबा दबा के किनारे से आप अच्छे से बहुत ही अच्छे से भरेंगे, बीच में स्टफिंग भरेंगे ताकि जो मोदक का जो सांचा का शेप है अच्छे से आए। तो ये देखिए बीच में हम अच्छे से स्टफिंग भरेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से स्टफिंग भर लेंगे और ऊपर से भी ये जो चावल का आटा है वो हम लगाएंगे। अच्छे से स्टफिंग भर दिए हैं और ये देखिए ये हम ऊपर से चावल का आटा लगा लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट ये मोदक बनती है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हम दबा के इस तरह से सारे मोदक को बना लेंगे।
तो बस देखिए, ये देखिए बहुत ही परफेक्ट ये मोदक बनके तैयार है। ये देखिए इस तरह से सारे मोदक को हम बना लेंगे। तो मोदक रेडी हो चुका है, अभी हम इसे स्टीम करेंगे। तो देखिए सारे मोदक बहुत ही परफेक्ट बने हैं। आपको एकदम दबा दबा के सांचे में अच्छे से मतलब भरना है, स्टफिंग करना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मोदक तैयार हो चुके हैं। अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो देखिए आप जब भी स्टीम करें तो बीच-बीच में जब स्टीम करेंगे तो इस तरह से मोदक एकदम सटा के नहीं रखेंगे, थोड़ी थोड़ा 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 गैप रखेंगे। तो ये इस तरह से जाली का बर्तन रख दिया, ऊपर से हमने कपड़ा लगा लिया है, ताकि कपड़ा इसलिए रख, रखे हैं ताकि निकालते समय ये चिपके ना। तो बस हम देखिए मैंने बताया कि बीच में अंतर रखेंगे ताकि ये मोदक आपस में चिपके ना। और अब हम इस तरह से कवर कर देंगे कपड़े से और ऊपर से भी। तो ये देखिए मैंने कपड़े से कवर कर दिया है और ऊपर से कवर करके आप इसे सात से आठ मिनट तक अच्छे से पका लेंगे एकदम लो फ्लेम में। तो बस देखिए ऊपर से कवर कर लिया है और बस सात से आठ मिनट हो चुके हैं। और ये देखिए एकदम टेस्टी स्वादिष्ट ये अच्छे से स्टीम हो चुका है मोदक, बहुत ही स्वादिष्ट बहुत ही टेस्टी बना है। ऊपर से आप इसमें घी डाल सकते हैं, केसर डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बहुत ही टेस्टी ये मोदक बनता है। ukdiche modak बहुत ही आसान तरीका है। तो ये देखिए बीच में से हम कट करके भी दिखा रहे हैं कि तो अब आप इसे गणेश जी को भोग लगाइए और प्रसाद वितरण करिए। आसान तरीका है ये मोदक बनाने का। तो आई होप कि आपको टेस्टी स्वादिष्ट ukdiche modak की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you friend.